प्रणाम ऑल ऑफ यू, आप सभी को प्रणाम। हम लोगों की सीरीज का आज चौथा वीडियो है। छोटे छोटे वीडियोस मैंने बनाए हैं, वहां पर कोशिश की है कि आप लोगों को बेसिक तौर पर मैं समझा सकूं कि आपके अष्टम स्थान किस प्रकार से आपके जीवन के अंदर परिवर्तन देता है। ज़्यादातर लोगों ने जो है इसके अशुभ फल बताए हैं, लेकिन मेरा जो मानना है यहाँ पर कि हर भाव जो है आपके जीवन के अंदर अशुभ भी लेकर के आता है तो वो आपका शुभत्व के साथ भी जुड़ा हुआ है। इसका अर्थ यह है कि अष्टम स्थान यदि मान लीजिए कि विष है तो आपके जीवन के अंदर अमृत प्रदान करने वाला भाव भी यही है, सेम चीज। तो शुभत्व के साथ में है तो शुभ मिलेगा, अशुभत्व के साथ में तो अशुभ मिलेगा। आज का जो हम लोग यहाँ पर टॉपिक लेंगे वो टॉपिक लेंगे कि आपका 8th हाउस का जो लॉर्ड है वो अलग-अलग भावों के अंदर जाएगा तो वो किस प्रकार से आपके जीवन, जीवन के अंदर प्रभाव प्रदान करेगा। देखिए, 8th हाउस का लॉर्ड परिवर्तन, transformation, sudden events in your life ये लेकर के जाने वाला है। जहां पर भी जाएगा ये उस भाव के अंदर जाकर के अपना जो है एक तरीके से हम लोग इसको अमृत बोल सकते हैं या विष बोल सकते हैं, वो प्रदान करेगा। बहुत सिंपल सी चीज है। 8th हाउस लॉर्ड का मतलब ये हो गया, जैसा लास्ट वीडियो में मैंने बताया था कि कोई भी भाव का स्वामी जहां पर भी जाता है वो अपने गुण लेकर के उस भाव में जाएगा और अपनी इच्छाओं की पूर्ति जो है उस भाव से वो प्लेनेट जो है जो है वो प्रदान करता है या अपनी इच्छाएं जो वहां से पूर्ति करता है। ठीक वैसे ही आपका 8th हाउस का लॉर्ड यदि आपके लगन स्थान के अंदर चला जाए तो लगन स्थान आपकी पर्सनैलिटी है। 8th हाउस बेसिकली ये जो आपका अधर्म के लिए माना जाता है, सिन के लिए माना जाता है, क्योंकि ये आपके 9th हाउस से 12th हाउस का भाव, ये आपके लगन स्थान के अंदर जाएगा तो इसका मतलब ये है कि आपकी पर्सनैलिटी के अंदर ये अष्टम स्थान के गुण लेकर के जाएगा, जिसका मतलब यह है कि व्यक्ति बहुत ज्यादा सीक्रेटिव हो जाएगा, गुप्त रखने वाली अपनी चीजें, दूसरों के राज जानने वाला। अगर मान लीजिए कि ये प्लेनेट जो है आपका शुभ के साथ में बैठा हुआ है, I am not talking about negative, negative के लिए बोला गया है कि साहब व्यक्ति विशेष का आयुष्य में कमी करेगा, परेशानी करेगा, ऐसा इस तरह की चीजें बोली गई। लेकिन मैं ये मान करके चलता हूं कि 8th हाउस का लॉर्ड यदि आपके लगन स्थान के अंदर है तो ये आयुष्य वृद्धि करेगा यदि ये प्लेनेट जो है आपकी शुभ अवस्था के अंदर बैठा हुआ हो, प्लस व्यक्ति विशेष के अंदर विलक्षण योग्यता प्रदान, विलक्षण योग्यता लेकर के जाएगा कि व्यक्ति किसी भी दूसरे के राज जान ले स्वतः ही। और व्यक्ति का कई बार आचरण जो है समाज के विरुद्ध और आपके सामाजिक जो रीतियां उसके विरुद्ध जाकर के कार्य करने वाला बन जाएगा, क्योंकि ये आपकी पर्सनैलिटी का एक अभिन्न अंग बन जाएगा आपके लगन स्थान में आने के बाद।
ठीक वैसे ही हर भाव के सापेक्ष देखना चाहें हर भाव के सापेक्ष देख सकते हैं। अगर मान लीजिए कि मेरे आ, किसी का 8th हाउस का लॉर्ड जो है आपके लगन स्थान के अंदर बैठा हुआ है, तो मान लीजिए संतान के लिए मैं देख लूं, आपका संतान का भाव आपका पंचम भाव है, पंचम भाव का सुख भाव आपका चतुर्थ भाव, मतलब संतान का सुख जो है अपने से नवम भाव के अंदर चला जाए, तो इसका मतलब तो आपकी जो संतान है, संतान के संबंधित जो प्रॉपर्टी के जो सुख है वो बढ़ जाएंगे, उनके अंदर वृद्धियां हो जाएंगी। आपके पिता का भाव जो है नवम भाव है, नवम भाव से बारहवां भाव आपका अष्टम स्थान है, तो इसका अर्थ यह है कि पिता के जो खर्चे हैं वो अपने पंचम भाव में चला जाएंगे। इसका मतलब यह है कि पिता के जितने भी आ, जो उन्होंने खर्चे किए हैं वो अपने ज्ञान वृद्धि के अंदर हमेशा किए हैं, उनका जो नॉलेज है वो हमेशा इंक्रीज होता चला गया। फिफ्थ हाउस, अगर मान लीजिए कि टेंथ हाउस से मैं बात करूं तो टेंथ हाउस का से इलेवंथ हाउस का लॉर्ड बनता है ये, तो टेंथ हाउस आपका जो कर्म क्षेत्र का है और कर्म क्षेत्र का लाभ स्थान ही है, और ये आपके अपने से लगन के अंदर बैठ गया, तो इसका मतलब अपने सुख स्थान के अंदर बैठा हुआ है। तो इसका मतलब ये है कि व्यक्ति विशेष का जो कर्म क्षेत्र है वहां पर ये जो है लाभ जो है वो आपको सुख प्रदान करने वाला है। तो लाइकवाइज इस तरीके से आप लोग हर भाव के सापेक्ष आप लोग देख सकते हैं। मान लीजिए जीवन साथी का धन भाव का ही स्वामी है, ओके, मीन्स सेवंथ हाउस का सेकंड हाउस है या आपका ससुराल का भाव है, वो आपके लगन स्थान के अंदर आ गया, तो इसका मतलब ये हो गया कि यदि 8th हाउस का लॉर्ड यदि आपके लगन स्थान में बैठा हुआ है तो आपके जीवन के अंदर आपके ससुराल का बहुत बड़ा योगदान आ जाएगा आपकी पर्सनैलिटी के अंदर, या ये कह सकते हैं कि आपके जीवन के अंदर उनका बहुत बड़ा कंट्रोल आपके जीवन के अंदर आ जाएगा, उनका रोल आपको प्राप्त होने वाला है। मान लीजिए कि आपका फोर्थ हाउस है, फोर्थ हाउस आपकी मदर का भाव है, तो मदर से आपका फोर्थ हाउस का जो लॉर्ड है आ, वो आपका 8th हाउस जो है वो आपका मदर से आपका पंचम भाव का स्वामी हो गया, ओके, फोर्थ हाउस से आपका पंचम भाव वो अपने छठे भाव के अंदर चला गया। तो इसका मतलब ये है सीधी सी चीज की माता जो है आपकी माता की जो भी शिक्षाएं हैं, जो भी उन्होंने ज्ञान अर्जित किया है, वो ज्ञान अर्जित अपने कर्मों के अंदर वो लेकर के जाने वाले, क्योंकि चतुर्थ भाव से दशम भाव आपका लगन स्थान। तो ठीक इसी प्रकार से आप लोग मतलब एक प्लेनेट से जो है वो बहुत सारी जो है यहाँ पर प्रिडिक्शंस निकलती हैं। तो आप हर भाव के सापेक्ष भी जाकर के देख सकते हैं, फिर प्लेनेट के सापेक्ष जाकर के देख सकते हैं कि वो कौन सा प्लेनेट बैठा हो। बहरहाल मैं इतना लंबा नहीं लूंगा, सिंपल सी चीज ये है कि आपका आपके स्वयं के लिए जीवन के अंदर क्या करेगा, आप स्वयं की पर्सनैलिटी के अंदर क्या करेगा कि व्यक्ति विशेष का जो सिक्रेटिव बनाएगा, व्यक्ति विशेष को पर्सनैलिटी के अंदर दूसरों के ज्ञान जानने वाला बनाएगा, रिसर्च ओरिएंटेड बनाएगा और अपने समाज के विरुद्ध कोई ना कोई कार्य करने वाला व्यक्ति बन सकता है। यदि आपका 8th हाउस का लॉर्ड यदि आपके सेकंड हाउस के अंदर आएगा तो इसका अर्थ ये हो गया कि सेकंड हाउस के अंदर आपका अप्स एंड डाउन आएंगे जीवन के अंदर।
पणफर भावों का एक भाव बनता है, दूसरा पांचवा, आठवां, ग्यारहवा। जैसे मैंने लास्ट वीडियोस के अंदर मैंने आप लोगों को बताया था कि कोई भी व्यक्ति बिलेनियर या मिलेनियर आपके 8th हाउस की पॉजिटिविटी के बिना नहीं बन सकता, क्योंकि बिना कमाया हुआ धन that is your 8th house, और वो 8th हाउस का लॉर्ड वो आपके सेकंड हाउस के अंदर आ रहा है। तो इसका मतलब यह है कि अगर ये आपका पॉजिटिवली होकर के बैठा हुआ है, कुटुंब भाव के अंदर हो सकता है कि जीवन के अंदर अप्स एंड डाउन्स लेकर के आए, वाणी भाव के अंदर हो सकता है कि व्यक्ति विशेष के अधर्म की वाणी बोलना स्टार्ट कर दे, क्योंकि सेकंड हाउस के अंदर आ गया। आप समाज विरुद्ध बात करने वाले भी हो सकते हैं। प्लस आपकी धन की स्थितियाँ बहुत ज्यादा अच्छी हो सकती है, क्योंकि आपका 8th हाउस का लॉर्ड वहाँ पर क्या हो, पॉजिटिवली अगर बैठा हुआ तो सारे पॉजिटिव इफेक्ट्स वहाँ पर प्राप्त होने वाले हैं। अगर, अगर मान लीजिए कि वो नेगेटिवली होकर के बैठा हुआ है, सेकंड हाउस का लॉर्ड आपका अशुभ के साथ में बैठा हुआ है, वहाँ पर जो वाणी का कारक जो है बुध अगर आपके अशुभत्व के साथ में बैठा हुआ है, तो इसका अर्थ यह है कि वहाँ पर वाणी दोष प्रदान करेगा ऑब्वियसली। तो जब भी कोई भी अशुभत्व, देखिए अशुभत्व मैं ये नहीं कहूँगा कि एक ही प्लेनेट आपके जीवन के अंदर अशुभत्व लेकर के आने वाला होता है, मैं ये कहूँगा कि बहुत सारे प्लेनेट्स, बहुत सारे मल्टीपल जब फैक्टर्स एक साथ ऐड होते हैं, वो सारे मिलकर के फिर वो जीवन के अंदर अशुभत्व देते हैं, तो आपके जीवन में अशुभ मिलता है, अदरवाइज वो पॉजिटिविटी वहाँ पर आती है। 8th हाउस का लॉर्ड यदि आपके थर्ड हाउस के अंदर हो तो सीधी सी चीज ये है कि 8th हाउस का लॉर्ड अपने अष्टम भाव से अष्टम स्थान के अंदर आ गया, किसके जीवन में परिवर्तन होगा? तो आप मान करके चलिए कि आप देखेंगे कि जिनका 8th हाउस का लॉर्ड थर्ड हाउस के अंदर आ गया, तो पहली चीज तो ये है कि तीसरा भाव जो है आपके, आपके स्वयं का कम्युनिकेशन का भाव है, आपके साहस का भाव है, आपके भाई बहनों का भाव है। ये स्थिति आपके भाई बहनों से ज्यादा, सेकंड हाउस आपका कुटुंब का भाव है, कुटुंब भाव में आपके जो कुटुंब भाव के अंदर अप्स एंड डाउन से लेना, आपके संबंध अच्छे नहीं होंगे वहाँ पर, तो ठीक वही तीसरा भाव है। तीसरे भाव के अंदर इसका मतलब यह है कि छोटे भाई बहनों से संबंधित प्रॉब्लम्स होंगी, आपका जो है ओवर थिंकिंग होगी, ओवर करेजियस हो सकते हैं, या आपका करेज वहाँ पर कम हो सकता है, इस तरह की चीजें आपको देखने को प्राप्त हो, क्योंकि this is the third house. लेकिन एक बड़े कमाल की चीज और है वहाँ पर देखने को मिलेगी कि आपका यदि कोई ससुराल है तो आप देखें कि ससुराल का ट्रांसफॉर्मेशन हो जाएगा completely. This is a negative thing for your ससुराल, क्योंकि 8th हाउस और अपने से अष्टम से अष्टम भाव के अंदर बैठा हो। 8th हाउस का लॉर्ड यदि आपके फोर्थ हाउस के अंदर होगा तो एट्थ, फोर्थ हाउस आपके प्रॉपर्टीज का है, अष्टम स्थान जो आपका पैतृक संपत्ति का है, तो अगर 8th हाउस लॉर्ड आपके फोर्थ हाउस में है तो ये स्थिति कई बार व्यक्ति विशेष को जो है आपको प्रॉपर्टीज प्रदान करती है, पैतृक संपत्तियाँ प्रदान करने वाली बन जाती है। लेकिन दूसरी स्थिति के अंदर ये चौथा भाव आपके जीवन के अंदर सुख का भाव, आपके घर के अंदर सुख का भाव है, आपकी माता का भाव है, यही 8th हाउस का लॉर्ड आपके फोर्थ हाउस के अंदर जाकर के आपके सुखों के अंदर जो आपके जीवन के अंदर पीस ऑफ माइंड है वहाँ पर जाकर के खलल डालेगा। आपका जो स्टार्टिंग एजुकेशन है या प्रा-, प्रारंभिक जो शिक्षाएँ हैं वहाँ पर जाकर के आपको रुकावट डालने वाला प्लेनेट बन जाएगा। इवन आपके जो प्रॉपर्टीज के सुख है, पैतृक संपत्ति हो सकता है कि आपको मिल जाए या पैतृक संपत्ति के सुख मिले, लेकिन आपकी संपत्ति के अंदर ये हमेशा अप्स एंड डाउन वाला बन जाता है।
तो इस, इसका मतलब यह है कि यहाँ पर हमें क्या चाहिए, क्या चाहिए, हमें चाहिए कि आपका केंद्र और त्रिकोण के यहाँ पर संबंध बनने चाहिए। इससे केंद्र के स्वामियों के द्वारा ये दृष्ट हो तो यहाँ पर आपको शुभ प्रभाव मिलेंगे। 8th house Lord यदि मान लीजिए कि आपका पंचम भाव के अंदर है तो इसका मतलब अष्टम से आपका दशम स्थान हो गया। हम लोग बोलते हैं कि आपका पूर्व पुण्यों का है पंचम स्थान। तो 8th house Lord का वहाँ जाने का मतलब ये हो गया कि व्यक्ति विशेष जो है मंत्र साधनाओं के अंदर लगना चाहिए। मंत्र साधनाएँ व्यक्ति बहुत अच्छे से कर सकता है, कल्ट साइंस से रिलेटेड चीजें वहां पर व्यक्ति विशेष बहुत अच्छे से कर सकता है। किसी भी चीज के अंदर रिसर्च ओरिएंटेशन के अंदर जाना व्यक्ति विशेष को वो बहुत अच्छा है। लेकिन यही अष्टमेश जो आपके पंचम भाव में यदि जाता है और पंचमेश की स्थिति बहुत ज्यादा अच्छी नहीं है तो संतान के अंदर बाधाएँ प्रदान करना, आपको आपके लव अफेयर्स के अंदर प्रॉब्लम्स क्रिएटर बनना, लव अफेयर्स यदि होते हैं तो वो आपके लिए प्रॉब्लम्स क्रिएटर बनेंगे, परेशानी बनेंगे। प्लस आपका जो अर्जित ज्ञान है वहाँ पर ये प्रॉब्लम्स क्रिएटर बनेगा हमेशा। एक और विशेष चीज है यहाँ पर ना कि 8th house जो जहाँ पर जाता है वो संशय को लेकर के भी जाता है। तो हो सकता है कि आप अगर मान लीजिए कि पॉजिटिवली प्लेस नहीं हो पंचम स्थान के अंदर तो आपको अपने ज्ञान के ऊपर शक होने लग जाए, इस तरह की चीजें बनती। 8th house का लॉर्ड यदि मान लीजिए कि आपके छठे भाव के अंदर जाएगा तो सिक्स्थ हाउस के अंदर, तो छठा भाव जो आपके रोग ऋण रिपु का तो है ही, लेकिन ये कंप्यूटर आपका बोल, बोला जाता है कि ये सर्विस का भी है, जॉब का भी है। इसका मतलब ये बार बार अप्स एंड डाउन आपकी जॉब के अंदर लेकर के आने वाला है, वहाँ पर प्रॉब्लम्स क्रिएटर बनेगा। एक चीज बनती है विपरीत राजयोग। देखिए विपरीत राजयोग बड़ी अमेजिंग चीज है यहाँ पर। विपरीत राजयोग के अंदर मैं कहूँगा कि तीसरा भाव, सॉरी आपका छठा भाव, आपका आठवां भाव, बारहवां भाव तो होता है, ये कुछ लोग तीसरा भाव भी यहाँ पर मानते हैं। तो छह आठ बारह भाव के इस प्रकार से संबंध आपस में होने चाहिए। यदि आपको विपरीत राजयोग देखना है तो मैं कहूँगा कि सबसे महत्वपूर्ण एक विपरीत राजयोग बना हुआ हमारे मनमोहन सिंह जी, जो हमारे प्रधानमंत्री जी रहे हैं, उनके चार्ट के अंदर। और बड़े कमाल की बात यह है कि व्यक्ति विशेष का वहाँ से फायदा होता है जहाँ पर आपने सोचा ना हो आपके जीवन में। तो यदि विपरीत राजयोग के साथ में बैठा हो तो this is a good thing for you. उसकी थोड़ी कंडीशंस और अलग अलग कंडीशंस भी। और बहरहाल मैं मान करके चलता हूँ कि 8th house का लॉर्ड यदि छठे में है तो वो अवश्य जो है ठीक है कि आपके जो रोग ऋण शत्रु उनका नाश करेगा, लेकिन जो छठे भाव से जो आपका कंपटीशन की लड़ने की भावनाएँ हैं उनके अंदर वो साहस के अंदर कुछ ना कुछ कमी आपको प्रदान करे। 8th house Lord यदि सेवंथ हाउस के अंदर आ जाए तो मान करके चलिए कि अनएथिकल चीजें जो हैं आपकी वो सप्तम स्थान से जुड़ जाएँगी। इलीगल चीजें भी बोला जाता है, जो भाग्यहीनता भी बोला जाता है आपका नाइन्थ हाउस से, क्योंकि ये बारहवां भाव है। तो इसका मतलब विवाह जीवन के अंदर कहीं ना कहीं ये आपके सिक्रेटिव थिंग्स लेकर के आने वाला है, अप्स एंड डाउन लेकर के आने वाला है। बहुत सारी कंडीशंस के अंदर मैंने ये देखा कि अगर सेवन जो 8th house का लॉर्ड यदि सेवंथ हाउस के अंदर है तो उनका जीवन साथी उनकी एज से ज्यादा का एज का जो है जीवन साथी प्राप्त होता है। ऐसा भी हो सकता है कि जो व्यक्ति विशेष जो है जीवन साथी का जो है अगर सेकंड हाउस का लॉर्ड लगन में है तो व्यक्ति विशेष का जीवन साथी की धन स्थितियाँ बहुत ज्यादा पॉजिटिवली होकर के उनके जीवन के अंदर वर्क करने वाली बन जाती है।
एट्थ हाउस का लॉर्ड यदि मान लीजिए कि आपके एट्थ हाउस के अंदर ही बना हुआ है तो eighth house is a good thing for you. आयुष्य लंबा होगा आपका, बहुत ये पॉजिटिवली चीजें हो जाएंगी आपके लिए जीवन के अंदर। मान लीजिए कि आपका एट्थ हाउस का लॉर्ड आपके नाइन्थ हाउस के अंदर चला जाए तो देखिए नाइन्थ हाउस बेसिकली जैसा मैंने बताया कि भाग्य का स्थान है, धर्म का स्थान है। एट्थ हाउस का लॉर्ड नाइन्थ हाउस में जाने का मतलब ये है कि आपके जीवन के अंदर जो अधर्म है वो आपका नाइन्थ हाउस के अंदर चला गया। अप्स एंड डाउन्सेस है वो चले गए आपके नाइन्थ हाउस के, मतलब आपके पिता के जीवन के अंदर कुछ ना कुछ अप्स एंड डाउन्सेस वगैरह होने वाला होगा। बार बार आपके भाग्य के अंदर, आपकी हायर एजुकेशन के अंदर रुकावटें प्रदान करने वाला बनेगा ये। यदि आप कोई लंबी यात्राओं के अंदर जा रहा है तो आप पाएंगे कि लंबी यात्राओं के समय आपको बहुत ज्यादा अप्स एंड डाउन्सेस या किसी न किसी प्रकार की रुकावट आपको देखने को मिलेगी यहाँ पर। एट्थ हाउस का लॉर्ड यदि आपका टेंथ हाउस के अंदर चला जाए तो स्वाभाविक रूप से जो है दशम भाव जो है आपका कर्म स्थान है, कर्म स्थान के अंदर आपकी इलीगल चीजें आपकी ऐड हो सकती हैं, वहां पर जाकर के प्रॉब्लम्स क्रिएटर बनता है, अप्स एंड डाउन देखने को मिलेंगे कहां पर, आपका टेंथ हाउस के अंदर। पॉजिटिवली होगा तो this is a good thing for the person. Positive होकर के बैठा हुआ वहां पर त्रिकोणों का यदि उसके ऊपर दृष्टि आ रही है तो this is a good thing for you उस स्थिति के अंदर। अगर मान लीजिए कि एट्थ हाउस का लॉर्ड आपके इलेवंथ हाउस के अंदर, तो इलेवंथ हाउस आपका, आपका गेन है, तो वही चीजें हैं कि आपका गेन का जो मतलब ये देखिएगा एक बड़े कमाल की चीज है कि ये जो भाव है अष्टमेश आपका ग्यारहवें भाव के अंदर होगा तो ये इलीगल मार्गों से या कई अन्य मार्गों से आपको धन प्रदान जरूर करने वाला बनेगा आपको। लेकिन ये एक ऐसी स्थिति बनती है कि व्यक्ति विशेष हो, क्योंकि ये छठे से छठा भाव है ग्यारहवां, और अष्टम स्थान आपका जो सबसे वन ऑफ द नेगेटिव स्थान है, और अष्टम स्थान का जो संबंध आपका त्रिषडायत जो सबसे इंपॉर्टेंट है इलेवंथ हाउस वहां से बनता है। तो ये कहीं ना कहीं व्यक्ति विशेष जीवन के अंदर धन के लिए तो अच्छा है, उसके अंदर कोई डाउट नहीं है, मल्टीपल जो है आपके वेज बनेंगे धन मार्ग के अंदर, लेकिन ये स्वास्थ्य के लिए बहुत अच्छी चीजें नहीं है। जीवन के अंदर अप्स एंड डाउन लाएगा स्वास्थ्य की वजह से, और अन्य किसी परेशानियों के अंदर व्यक्ति विशेष को डालने वाला बन जाता है। एट्थ हाउस लॉर्ड का अगर संबंध आपका ट्वेल्थ हाउस के अंदर बना हुआ है तो देखिए ये मोक्ष त्रिकोण है। एट्थ एंड ट्वेल्थ का संबंध जो है व्यक्ति विशेष को जो है आ, बोला जाता है कि हो सकता है व्यक्ति बहुत ज्यादा आध्यात्मिकता के अंदर चला जाए, लेकिन आप मान करके चले कि बारहवां भाव जो बेसिकली होता है आपका, बारहवां भाव आपका शय्या सुख के लिए माना जाता है, आपके खर्चों का खर्चों के लिए माना जाता है। एट्थ हाउस का लॉर्ड यदि वहां पर जाएगा तो ये स्वाभाविक रूप से आप माने कि व्यक्ति जो है उसको खर्चे कर पाने की जो क्षमताएं हैं वहां पर कहीं ना कहीं व्यक्ति विशेष को परेशानी होगी, वहां पर रुकावटें आएंगी। शय्या सुख के अंदर कहीं ना कहीं प्रॉब्लम्स क्रिएटर बनेगा, व्यक्ति विशेष को नींद के अंदर कुछ ना कुछ रुकावटें वहां पर व्यक्ति विशेष को ये देने वाला बन जाता है।
विदेश गमन यदि हुआ है व्यक्ति विशेष का, तो विदेश में जाने के बाद में आपके जीवन के अंदर कुछ ना कुछ वहां पर विदेश में अप्स एंड डाउन ये देने वाला भी बन जाता है। लेकिन हाँ, अगर कोई परमानेंट सेटलमेंट अगर किसी व्यक्ति विशेष का हो रहा है तो ये वहां पर जाकर के एक पॉजिटिव के रूप में आपके साथ में वर्क कर सकता है। इसी तरीके से आप पूरे बारह भाव के सापेक्ष आप देख सकते हैं। देखिए ये वीडियो अगर चाहें तो बहुत सारा लंबा भी बना सकते हैं। मैं, मैं, मैं ये नहीं चाहता कि मैं बहुत बड़ा लंबा वीडियो बनाऊं। मैंने जो है बेसिक चीजें आप लोगों को बता दी है कि प्लैनेट्स देखिए, राशियां देखिए आप सबसे पहले, उसके बाद में आप वहां पर देखिए कि आपके 8th हाउस में प्लैनेट्स कौन से बैठे हुए हैं, आ, उसके बाद में देखिए कि कौन से house lords जो है वो आपके 8th हाउस के अंदर बैठे हुए हैं। उसके बाद आपको देखना है कि ये 8th हाउस का लॉर्ड कहाँ पर गया हुआ है। उस प्रकार से फिर आप एक तरीके से एक चीज आप लोग देख सकते हैं। एक दूसरी चीज ये भी है कि देखिए 8th हाउस का जो लॉर्ड है उसकी युति संबंध बहुत इंपॉर्टेंट है, किसके साथ में ये युति बनाया हुआ है। तो बहुत बार आप देखिए कि यदि अष्टम स्थान का स्वामी जो है जहां पर भी प्लेस्ड हो, यदि वहां पर आपका त्रिकोणेश की दृष्टियां उस 8th हाउस के लॉर्ड के ऊपर जा रही हैं, तो आप मान करके चलिए कि आपके जीवन में जो प्रॉब्लम्स हम लोग मान करके चल रहे थे, अप्स एंड डाउन मान करके चल रहे थे, वैसा नहीं होगा। मान लीजिए कि 8th हाउस लॉर्ड का जो लॉर्ड जो है 10th लॉर्ड के साथ में बैठा हुआ हो, कोई त्रिकोणेश इसको देख रहा है, तो इसका अर्थ यह है कि व्यक्ति विशेष के जीवन में जल्दी और आकस्मिक अचानक रूप से व्यक्ति विशेष को जो है कर्म क्षेत्र के अंदर बहुत अच्छी स्थितियां प्राप्त हो। ठीक वैसे अगर मान लीजिए कि पंचम भाव के अंदर है तो पंचम भाव आपका ज्ञान का है, अगर वहां पर त्रिकोणेश से दृष्ट है, शुभ ग्रह से वो दृष्ट है आपका अष्टमेश, तो इसका अर्थ यह है कि व्यक्ति विशेष का, और 10th लॉर्ड भी यदि वहां हो तो इसका मतलब ये हो गया कि आपका जो भी अर्जित ज्ञान है वो आपको अचानक से पॉजिटिव रूप के अंदर ट्रांसफॉर्मेशन के साथ में आपके कर्म क्षेत्र के अंदर आपको देखने को प्राप्त होगा। ठीक इसी तरीके से किसी भी भाव में जाकर के आप लोग ये देख सकते हैं। मतलब मैं ये नहीं कहूंगा कि अष्टम स्थान जहां पर जाएगा वो हमेशा प्रॉब्लम्स क्रिएटर बनेगा। कारण क्या है, देखिए अष्टम स्थान प्रॉब्लमेटिक कब बनेगा कि जब अष्टमेश की जो युतियां हैं वो अशुभ ग्रहों के साथ में आ जाए, अष्टमेश स्वयं पीड़ा के अंदर भी आ जाए, राहु केतु अक्ष के अंदर आ जाए, और जिस भी भाव के अंदर ही आपका अष्टमेश गया वो उस भाव का स्वामी ग्रह वो भी पीड़ा के अंदर हो, या उस भाव का कारक ग्रह भी पीड़ा के अंदर हो, तो उस कंडीशन के अंदर ये प्रॉब्लम्स क्रिएटर बनेगा। एग्जाम्पल के तौर पे मान लीजिए कि अष्टमेश जो है आपका पंचम भाव में, पंचम भाव संतान का भाव है। अब मान लीजिए कि अष्टमेश आपका पंचम भाव में चला गया तो this is not a good thing. अब मान लीजिए कि पंचमेश पीड़ा पीड़ित अवस्था के अंदर आ जाए, फिफ्थ हाउस लॉर्ड, और संतान का कारक ग्रह जो जुपिटर है वो भी पीड़ा के अंदर हो, तो इसका मतलब यह है कि वहां पर व्यक्ति विशेष को संतान प्राप्त नहीं होगी। तो जैसा मैंने वीडियो के प्रारंभ में भी बोला था मैंने आप लोगों को, ये 8th हाउस लॉर्ड है, जब आप अपने जीवन के अंदर आप पाएंगे कि अगर कोई बहुत ज्यादा अशुभत्व आपके जीवन में मिला है तो आप पाएंगे कि वो 8th हाउस लॉर्ड ही है जो आपको जीवन के अंदर वो सुख प्राप्त ही नहीं करने दिया।
और यही 8th house lord है जिसने किसी भी व्यक्ति को बहुत ज्यादा पैसा मल्टी मिलियन बिलियनियर बना दिया। और वही एट्थ ही हाउस, 8th house ही है जो एकदम से अचानक से व्यक्ति विशेष ने कुछ सोचा नहीं हो और उसके जीवन के अंदर इतना पॉजिटिविटी हो। जैसे एग्जाम्पल के तौर पर हमारे प्रधानमंत्री जी मनमोहन सिंह जी का जो चार्ट है वो एकदम परफेक्ट विपरीत राजयोग का चार्ट है। उन्होंने सोचा भी नहीं हो, मतलब वो इसी स्टेज के ऊपर पहुँच गए, किसी का लॉस हुआ है, अचानक से जाकर के उनको पद की प्राप्ति हो गई। तो इस तरह की चीजें भी यहाँ पर जुड़ी हुई होती हैं। तो 8th house को बहुत, आ, बहुत ज्यादा गहनता से हम लोगों को देखना। आयुष्य की बात मैंने यहाँ पर इसलिए नहीं करी क्योंकि जैसा मैं आयुष्य के लिए मान करके चलता हूँ कि there are so many things in your life. अष्टमेश देख, देखना होता है उसके लिए, जैसा मैं एक वीडियो में बताया था मैंने कि वहां पर आपका चौसठवां नवमांश, बाईसवां द्रेष्काण और मारकेश जो मारक ग्रह, बाधकेश, उनका संबंध वहां पर होना चाहिए। तो देयर आर मल्टीपल गुलिका का संबंध वहां पर हो। तो मल्टीपल एफ्लिक्शंस जब होते हैं यहाँ पर, दग्ध राशियां हो वहां पर, इस तरीके का अवयोगी ग्रहों का संबंध हो, तब जाकर के कोई अशुभत्व मिलता है। तो हर हमेशा हर किसी के जीवन में अशुभत्व नहीं होता। पॉजिटिव प्लैनेट्स के साथ में 8th lord है तो वहां पर पॉजिटिव मिलेगा। चलिए, आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। आप लोगों ने जो है ये सीरीज आप लोगों ने देखी और पूरी सराही, आप लोगों ने बहुत अच्छे मुझे कमेंट्स भी दिए। मैं कोशिश करूंगा आगे भी अच्छे वीडियोस आप लोगों के लिए बनाता हूं। धन्यवाद, नमस्कार, बाय।